बेस्ट लैप्टाप फो एनिमेशन इन 2021 तो भई अगर आपका बज़र नभी अजार से लेके दो लाख है इस प्राइच रेंज की बात करेंगे प्लस मैं आपको कहना जाता हूँ अगर आपका बज़र नभी अजार से कम है न मैंने वीडियो पहले ही की हुई है मेरे चैनल प को तो सब्सक्राइब वीडिकों को लाइक और इस तागर आप पे कल फॉलू लिंक वह रहा है या आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाकर सको चावरू कर लेना तो स्टार करते हैं अभी बात करते हैं अगर आपका बज़र नभी अजार से लेके एक अगर आपने 3D सॉफ्टर पे काम करना आपना भी स्मूथली कर सकोगे प्लस भाई अगर आपने लॉंग टाप को रखना है आप काम कर सकोगे रख सकोगे कोई भी आपको प्रॉब्लम इश्यू नहीं आने वाला ठीक है मैं बात कहता हूँ सीधा नंबर थी की नंबर थी प ग्राफिक कार मिल जाएगा उसके साथ इसकी डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत अगड़ी होने वाले है जो कि 144 रिफ्रेश्ट के साथ मिलेगी ठीक है जो कि सच में प्लस प्लस प्रॉइंट आ जाते है तो भी अगर आपने जाना है असूस रॉक्स रॉप्रिक्स की और आप जा सकते हो अगर आपने चाउड करना है आप चाउड भी कर सकते हो मैंने लिंक परवाइड किया हो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा अभी बात कहते है इसके में स्प्रेसिकेशन की थोड़ा सा डीपली में आपको बता देता हूं तो यह डिस् देखने को मिलेगा 10th generation के साथ storage की बातों को 8GB RAM भी मिल जाएगा आपको 16GB RAM भी मिल जाएगा आपको 5GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिकार की बात करूं आपको GTX 1650 Ti देखने को मिलेगा 4GB के साथ opening system की बातों को Windows 10 मिल जाते है बेंटरी की बात करूं आपको 7-8 आपको ब laptop के बता दिए अगर आपने इस laptop के और जाना है आप चाह सकते हो अगर आपने सिर्फ चाओड करने तो भाई चाओड करने के पैसे नहीं लगते दिल खोल के आप देख सकते हो अभी आगे बात करते है नमबर टू की नमबर टू पर यार मैंने रखा है असूस रॉक जापर अगर इस laptop की बात करूं 2020 में सबसे ज़्यादा बिकने वाला एंड सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाला laptop है विकर्ज आपको anti-dust cooling मिल जाती है dual fan मिल जाते है ब्लंस आपको बैक सैड में LED लाइटिंग देखने को मिल जाती है जिसको आप कॉस्टमाज दर सकते हो तो अगर कलने इसके model नंबर वहुत देखने को मिल जाएगा आपको 16GB RAM भी मिल जाएगी ठीक है storage आपको 1TB मिल जाएगी 512GB मिल जाएगी मतलों जितना आप पे करो कि उसके according आपको specification मिल जाएगे अगर आप इसकी और भी चल जाते हो आप अगरा animation करते हो 3D animation करते हो ग्राफ IPS एंटी के लिए display है processor की बातों को AMD राजन 5 देखने को मिल जाएगा 4600HS के storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते है expandable आप कर सकते हो 32GB तक प्लस आपको 1TB SSD देखने को मिल जाते है graphic card की बात करूँ आपको Nvidia GTX भी मिल जाएगा RTX मिल जाएगा जितना पे करोगे उसके according specification मिलत के मैंने आपका उसूस रॉक जैब्रस के भी बता दिया अभी ज्यादा समय खराब नहीं करूगा आगे बात करते है नबर वान की नबर वान पर यार मैंने रखा इस सर कॉंसेप्ट डी को तो भाई अगर आप animation करतो 3D animation करतो आपको display quality बहुत तगरी मिलनी जाहिए ठीक है so that's why मैंने इसको नबर वान पर रखा अगर आपका budget नब्य जार से लेकि एक लाख दस जारे स्प्राइज रेंज में आपको मिल जागा आपको 4K display मिल जाती है specification बहुत जादा सही है प्लस यह white color में देखने को मिलता है बहुत जादा suit करता है इसको color तो भई अगर आपने ज generation के साथ मिलता है i5 में मिल जाएगा i7 भी मिल जाएगा मैं आपको repeat कर देता हूं storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है expandable expandable आप sorry 32GB तक कर सकते हो प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाता है graphic car की बातों को AMD Radeon RX Vega 4GB मिल जाता है प्रेनी system की बात करूं आपको Windows 10 मिल जाती है तो यार main specification मैंने आपको बता दिये Acer concept DKB अभी आपने देखना है इन तीनों वैसे अगर आपने कोई भी लेना आप ले सकते हो मैंने सभी के link provide की हुए आपको description box में देखने को में जागे उसको जाओड कर लेना अगर आप कोई भी लेना जाते हो तो आप ले सकते हो अभी आपको वहुत पसंद आने वाले हैं सीधी बात करते है नमबो थ्री की नमबो थ्री पर यार मैंने रखा है अगर इस laptop की बात को आपको डूल डिस्पले देखने को मिल जाती जो की second display है न वह आपको touch screen के साथ देखने को मिलते है इसके specification वहुत ज्यादा सही है अगर आपक आपको बताना चाता हूँ कि यह laptop बना ही creators के लिए तो वही अगर आप as a creator काम करना जाते हो आप normally easily कर सोगते हो आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला प्लस आप इस laptop को long time प्रेटर रख सकते हो आपको बहुत पसंद आने वाला अभी बात करते है इसके main specification की मैं आपको deeply इसली बता देता हूँ तो यह display की बातों को 14-inch full HD plus display मिल जाते है जो कि IPS level display है second display की बातों को 12.6-inch की full HD plus display मिल जाते है जो कि IPS level display यह भी मिल जाते है प्लस यह touch display देखने को मिलेगी परसाइसर की बात करूं आपको i7-10 के साथ मिलता है storage की बातों को 16GB RAM मिल जाते है प्लस आपको 1 TV SSD देखने को मिलेगी graphic card की बातों को Nvidia G4 MX250 देखने को मिलेगा और प्रेनी system की बातों को जाते है battery life की बातों को 10 hours का battery life provide कर देता है यह laptop प्राइस की बात करूं आपको एक लाख 25,000 के बज़र में यह laptop देखने को मिल जाएगा तो यह में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको असूस laptop के भी बता दिये जादा हमें खराब नहीं करने वाला आगी बात करते हैं नबर टू की नबर टू पर यह मैंने रखिया मिल जाएगी ग्राफिक कार्ड में भी आपको चाहिए आप उसकी और जा सकते हैं अगर आपने कोई भी हावी सॉफ्ट यूज करना है अपना जो रैम हैना वो 16GB RAM मिनिमम रख लेना एंड 4GB ग्राफिक कार्ड मिनिमम रख लेना जो भी आप लेना चाहते हो आप ले सकते हो मतलो जितने भी मैं आपको लैप्टॉप बता रहा हूं वो सब भी लोड़ीड है अभी बात करते हैं इसके में स्पेसिफिकेशन की थोड़े से डीपली में आपको बता देता हूं डिस्प्ले की बातों को 13.5 फूलस्ट प्लस दिस्प्ले में आपको बताना जातों इसमें आपको 13 इंच भी मिल जागे इसमें आपको 15 इंच भी देखने को मिल जागे प्रोसाशर की बात करूं आपको आपको ज्लेंस फालइस को इसमें को मिल जाएगा स्वाटो ब्लूस्ट। से ही स्टोरीज आपको 128 मिल जागा वांटी भी तक भी आपको देखने को मिल जाएगा ग्राफिक काड की बात करूं आपको इंटल एस प्लस भी मिल जागा मैंने आपको पहले रिपीड करी दिया ठीक है मैं बार-बार नहीं रिपीड करूंगा भी अपरेंग के बात करूं अ यार में स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया माकुस और सुर्फेस बुक थ्री के भी तो भाई अगर आप एस आ प्रोफेशनल काम करते हो ना सच बताऊंगा इसका डिजान इसकी लुक वगरा सच में बहुत जाता सही है प्लस इसके स्पेसिफिकेशन भी आपको पूरे बिल जाते है जितना पे करोगे उसके अकौरिंग आपको मिलते जाएंगे सच में बहुत ज्यादा लुक किसका बहुत अपर है अगर आपको लुक के डिजाइन मैटर करता है आपके लिए पूफेटील हो सकता है अब आगे बात करते है नमबो वान की बात करूए या नमब इसके साथ आपको पैंद देखने को मिलेगा जिसके साथ आप इस लैप्टाप को यूज कर सकते हो इसका जो ट्रैक पैड है वह बहुँ जाधा से है अगर आप डाटा इंट्री करते हो आपके लिए भी बहुत सभी मिलेगा अगर आपने लॉंग निरुल करते हो वाई बात करते हैं इसके में स्पैसिफिकेशन की तो यह डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच 4 के डिस्प्ले देखने को मिल जादे हैं जो की टॉच्च सग्रीन है एच्पी पैन के साथ आती है पुरसाइसर की बात करूँ आपको आई सैवन 10th generation के साथ मिलता है की बातों को 16GB RAM मिल जाती प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाएगी ग्राफिक कार की बात करूँ आपको GTX 1660 Ti4GB के साथ मिल जाएगा और प्रेंटिंग सिस्टें की बात करूँ आपको चोड़ी आवस का बैंटरी लाव मिल जाता प्राइस की बातों के एक लाख बीस हजार क में HP Spectre X360 देखने को मिल जाएगी तो यहर मेंने आपको बता दिया HP Spectre X360 की अगर आपने इस लैप्तॉप के और आप इस लैप्तव की और भी जा सकते हो यह भी पूरा लूड़ अभी मैंने आपको एक लाख बीस हजार से लेकिस और एक लाख दस हजार से लेके एक लाख तीस अजार में जो लैप्तॉप बैस्त लैप्तव आते हैं मैंने आपको वह भी बता दिया अभी बात करते हैं अगर आपका बज़ट लाख से लेकिए दो लाख हो जाता इस प्राइज में तो आपको कहना जाता हूं कि आप एपल मैक्बुक फर्डिंग के और जा सकते हो यह दोनों ही बढ़ने की क्रीटर्टर के लिए ड्वाव्फर पर के लिए अगर आपने वेडियोगाटिंग करनी है एद्मिennesिन करनी है कोडिंग करनी है प्रोग्राम करनी है अ स्कूल में बढ़ते हो पड़ाते हो आफिस वर के लिए चाहिए अगर आप स्टूर्ण्ट हो आपने अपने कॉलीज युनिवर्स्टी के रिलेटेड काम करना कोई भी है वी सॉफ्टर यूज़ करना आप सभी के लिए पॉफट डील हो सकते है प्लस मैं आपको कहना जाता जो एपल मैकबुक थरी ने वहां एंवन चिपसेट के साथ आते जो की लेटेस्ट प्रसेसर आप बहुत दगड़ा भी अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्ट वर आज तक का यूज़ करना है आप इसली नॉर्मली कर सकते हो बस मैं आपको इतना कहना चाहता हूं कि आपने 16 देखने देखने सकते हैं सबस्ट के सब्सक्राइब आपसफेसंट प्रोगे पात हूं आपकूं सब्सक्राइब कर आपको 13-inch container display मिल जाते है, जो कि iPad technology display है, प्रसेसर की बातों को i5-10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 16GB RAM मिल जाते है, प्लस 1 TV SSD देखने को मिल जागी, तो मैं आपको बताना जाता हूँ, आपको i7 भी मिल जाएगा, i5 भी मिल जाएगा, 16GB RAM भी मिल जाएगी, 32GB RAM मिल जाएगी, प्लस अगर आपने 64GB RAM के और जाना, वो भी मिल जाएगी, अगर आपने 1 TV SSD के और जाना, आपको मिल जाएगी, अगर आपने 8 TV तक भी जाना, वो भी आपको storage मिल जाएगी, प्रेडी सेस्टन की बातों को Mac OS मिल जाता है, आपने देखना है, दोनों में से आपको जो भी सही लगते हैं, जो भी आपके बटेड में सैट लगती है, आप उसके और जा सकते हो, तो यार, अभी मैंने आपको इतने laptop बता दिये, प्लस में, आपको कहना जाता हूँ, अगर आप Asus, Rocks, Tricks की और भी चल जाते हो, आपके पैसे बिलकुल भी नहीं खराब होने बाले, आप normally यूज कर सकते हो, अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करते हो, अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करते हो, अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करते हो, कमेंट करते हो, शियर करते हो, दोस्तों को बेदाना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदाना, उनको भी कहते हो, आपको